नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Spice Magic में। आज मैं बनाने वाली हूँ Butter Paneer मसाला। अगर आप इस तरह से Butter Paneer मसाला बनाओगे तो बाहर से मंगाना भूल जाओगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, तीन प्याज लिए हैं छोटे साइज़ के, अगर आप बड़े साइज़ के ले रहे हो तो दो लीजिए। थोड़ा लहसुन, एक इंच अदरक, धनिया के डंडल, काजू और कुछ Khade masale यूज किए जैसे जीरा, दालचीनी, लौंग, Black Pepper और दो Kashmiri lal mirch. वेजिटेबल्स को हम ऐसे रफली चॉप कर लेंगे, बहुत बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से रफली बड़े-बड़े साइज़ में ही कट कर लीजिए, क्योंकि आगे चल के हमें इसे पका के और प्यूरी बनानी है तो बहुत बारीक कट करना ज़रूरी नहीं है। तो इस तरह से हम रफली कट कर लेंगे सारे वेजिटेबल्स को, टमाटर को। इसमें धनिया की डंडल ज़रूर यूज करें, जिससे कि इसका जो Butter Paneer का टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। मैंने Butter Paneer मसाला के लिए Paneer घर का बना हुआ यूज कर रही हूँ। अब इसमें मैं कढ़ाई गरम करूँगी और एक चम्मच ऑयल और थोड़ा सा एक चम्मच जैसा मैं Butter डालूँगी। Butter डायरेक्ट नहीं डालूँगी क्योंकि Butter जल जाती है, इसे थोड़ा ऑयल के साथ डालें, इससे Butter जलेगी नहीं। अब हम जो भी Khade masale रखे हैं उसको पहले डालेंगे। जीरा को थोड़ा तड़कने देंगे, उसके बाद बाकी के Khade masale डाल देंगे और इसे थोड़ी देर तक पकने देंगे। उसके बाद जो भी हमने वेजिटेबल्स, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक चॉप किए हैं वो सब डालेंगे। सबसे पहले तो मैं प्याज डाल के दो मिनट तक इसे भूनूँगी, ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, गोल्डन करके नहीं पकाना, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाए। उसके बाद बाकी के जितने भी वेजिटेबल कट किए हैं जैसे टमाटर, धनिया के डंडल, वो सब इसमें डाल देंगे, काजू भी डाल देंगे और नमक डाल के हम इसे कम से कम पाँच से सात मिनट तक लो फ्लेम पे पकने देंगे। इस तरह से टमाटर जब तक सॉफ्ट ना हो जाए तब तक पकाएँगे और बीच-बीच में हम इसे खोल-खोल के चलाते रहेंगे जिससे कि ये नीचे से सटे नहीं। देखिए पकाते हुए मुझे पाँच से सात मिनट हो चुका है और टमाटर बहुत अच्छे से पक चुकी है, वो दबाने से गल भी रही है, तो गल चुकी है टमाटर अच्छे से। अब इसको मैं अच्छे से ठंडा होने दूंगी। ठंडा हो जाने के बाद मैं इसे जार में डाल के एक स्मूथ पेस्ट बना के तैयार करूंगी, जिससे कि Butter Paneer में एक अच्छा टेक्सचर आए। आप जब भी इसे पीसो तो अच्छे से एक स्मूथ पेस्ट बनाना, उसके लिए थोड़ा सा पानी लगेगा, तो आप उसी कढ़ाई को अच्छे से धो के उन, उन्हीं मसालों का पानी यूज करें। देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ मैंने पीस के तैयार किया है। चलिए हमारे मसाला तो बन के तैयार है। अब जो हमने Paneer रखा है, लगभग 300 ग्राम मैंने Paneer यूज किया है, जिसे मैंने बड़े-बड़े स्लाइस में कट कर ली है। आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा साइज कर सकते हो। इसे मैं थोड़ा सा फ्राई करूंगी। इसके लिए मैं फिर से एक चम्मच ऑयल और थोड़ा सा मैं इसमें Butter डालूंगी उसी प्रोसेस से, क्योंकि Butter जले नहीं। और इसमें जो भी हमने 300 ग्राम Paneer जो यूज कर रही हूँ उसको डायरेक्ट डाल दूंगी और डाल के इसे थोड़ी देर तक टोस्ट करना है। बहुत ज़्यादा गोल्डन करके पकाना नहीं है कि हमारा Paneer कड़ा हो जाए। आपको इसे थोड़ा देर तक बस Butter में भूनना है। इससे क्या होगा कि Paneer में टेस्ट भी बहुत अच्छी आएगी और वो सॉफ्ट भी रहेगा। बहुत ज़्यादा, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा Paneer को भून लेते हैं जिससे Paneer कड़क हो जाती है। हमें Paneer को कड़ा नहीं करना है, इसलिए हम बहुत ही कम इसे भुनेंगे। इसमें 2 पिंच जैसा मैंने Chilli Powder और 2 पिंच जैसा मैंने Black Pepper Powder डाला है, जिससे कि Paneer का टेस्ट अच्छा आएगा। और इसे Butter में हम थोड़ी देर तक, लगभग एक मिनट तक सब डालने के बाद टोस्ट कर लेंगे। Paneer हमारा भुन के तैयार है, अभी हम इसको निकाल लेंगे। Paneer मैंने घर में बनाया है। अगर आपको Paneer की रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हो, मैं वीडियो बना के उसका अलग से डाल दूँगी। तो घर का Paneer है ये। इस तरह से हमने देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं हुआ है, बिल्कुल थोड़ा सा Butter में हमने टोस्ट किया है उसे। तो अब मैं उसी प्रोसेस से ऑयल डाल के और मैं लगभग दो चम्मच इसमें Butter फिर से यूज करूँगी। आप देख सकते हैं कि थ्री टाइम में हमारा ये Butter और ऑयल यूज हुआ है, तो बहुत ज़्यादा ज़्यादा एक साथ Butter और ऑयल ना डालें, क्योंकि ये सब मिक्स होके बहुत ज़्यादा ऑयली ना हो जाए, इसलिए थोड़े थोड़े क्वांटिटी में डाल के आप अपना प्रोसेस करें। तो देख सकते हैं अभी Butter मेल्ट हो चुका है। अब हम इस स्टेज पे Khade masale नहीं डालेंगे। Butter मेल्ट हो चुका है। अब इसमें मैं डालने वाली हूँ दो दालचीनी और ग्रेवी में अच्छा कलर आने के लिए मैं यूज कर रही हूँ एक चम्मच Kashmiri lal mirch। जब आप Kashmiri lal mirch डालें, लो फ्लेम को लो रखें और Kashmiri lal mirch डालते के साथ तुरंत आपको जो आपने पेस्ट बना के रखा है ग्रेवी का वो डाल देना है। इसमें जो भी जार में बचा हुआ मसाला है थोड़ा सा पानी डाल के हम उसको अच्छे से जार को साफ करके ग्रेवी में वो पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से फिर भूनेंगे। भूनने के पहले हम बाकी के स्पाइसेस यूज करने वाले हैं, जो बेसिक स्पाइसेस होते हैं वही सब डालने वाले हैं जो आपके पास इजीली अवेलेबल हो रहते हैं। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। इसके लिए मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी। हल्दी का ज़्यादा नहीं डालेंगे। और इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच जैसा मैंने डाला है धनिया पाउडर, एक चम्मच डालूँगी मैं Jeera पाउडर, इसमें फिर मैं एक चम्मच डालने वाली हूँ लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा है, ये इसका तीखापन रहेगा, और आधे चम्मच जैसे Black Pepper Powder. इन सबको अच्छे से मिक्स कर दूंगी और इस तरह से ढक ढक के से हम जब तक ऑयल रिलीज ना हो जाए तब तक एक, पकाएंगे। मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है और इस तरह से आप इस तरह से ढक ढक के पकाएं। मैं पकाते हुए मुझे लगभग पाँच से सात मिनट आराम से हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ गर्म पानी। आप ग्रेवी में जब भी इस तरह की ग्रेवी बनाएं तो गर्म पानी यूज करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से मैं गर्म पानी डाल रही हूँ और साइड के जो भी मसाले हैं उनको अच्छे से क्लीन करके ले लेंगे। और इस तरह से आप थिक, कितनी थिक ग्रेवी रखना है वो आप पे डिपेंड करता है। मैंने लगभग दो ग्लास जैसा गर्म पानी यूज किया है। आप भी गर्म पानी यूज करो, नहीं करो तो कोई बात नहीं, ठंडा पानी भी डाल सकते हो, लेकिन इस प्रोसेस से टेस्ट बहुत अच्छी रहती है ग्रेवी की। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ऑलरेडी हमारा पानी गर्म है तो डालते साथ ग्रेवी में बॉईल आ चुकी है। तो हमने जो Paneer को जो भून के रखा है वो भी साथ में डाल देंगे और इस तरह से डाल के मिक्स कर लेंगे।
आप Butter Paneer मसाला इस तरह से होटल जैसी आप के घर में कोई गेस्ट आते हैं और बना के सर्व करते हो तो बहुत ही पसंद किया जाएगा ये सब्ज़ी। और इसमें मैं अभी डाल रही हूँ एक चम्मच गरम मसाला और Kasturi methi मैंने थोड़े से तवे में सेक ली है और इस तरह से हाथों से मसल के डाल दूँगी। इसको डाल के मैं कम से कम इसे पाँच मिनट तक ढक के पकने दूँगी। ये सब्ज़ी रोटी के साथ, पराठे के साथ या चावल के साथ आप सर्व करोगे तो खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। अब अब मैंने इसमें जो ताज़ी मलाई होती है उसको चम्मच से अच्छे से फेंट लिया है और इसको लगभग मैं दो चम्मच ताज़ी मलाई डाल रही हूँ। आप भी इस तरह से ताज़े मलाई घर में जो भी छाली होती है, जो हमारा दूध बॉईल करते हैं और जो छाली बनती है उसी को यूज करना है, बाहर से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वही मलाई को अच्छे से फेंट के आप डाल दो और डाल के दो मिनट तक फिर पकने देंगे हम। और देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हुई है। ग्रेवी बहुत थिक भी नहीं है और बहुत पतली भी नहीं है। इस तरह से हमारा Butter Paneer बन के तैयार है। इसे हमें हरे धनिया से सर्व करूँगी और इसे डाल के गार्निश करूँगी। तो इस तरह से देख सकते हैं हमारा Butter Paneer बन के तैयार है और इसका टेस्ट बिल्कुल बाहर जैसे Butter Paneer जैसा आएगा। आप इस तरह से जब Butter Paneer घर में बनाओगे तो बाहर का मंगाना भूल जाओगे। इसे मैं ताज़ी मलाई के साथ थोड़ा सा मैं सर ऊपर से डेकोरेट कर रही हूँ और इसमें थोड़े धनिया छिड़क के इसको गार्निश कर रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.